चलिए आगे बढ़ते हैं राहूल गांदी से आज भी E.D. करेगी पूछताच पूछताच के लिए E.D. ने सुभा 11 बजे बुलाया कल रात 11 बज कर 10 मिनट पर E.D. दफतर से निकले राहूल गांदी आपको बता दे दूसरे दौर की पूछताच करीब साड़े 5 घंटे चली पहले दिन राहूल से साड़े 8 घंटे की पूछताच हुई यह बड़ी अपडेट आपको बता दे आज फिर E.D. के दफतर जाएंगे राहूल गांदी कल देश भर में कॉंग्रेस का प्रदर्शन देखने को मिला तो वही पाँच लोगों के डेलिगेशन के साथ राहूल गांदी E.D. के दफतर पहुचे उनके वकील भी उनके साथ में मौजूद थे और आपको बता दे कि पहले दिन राहूल से साड़े आठ गंटे की वारता हुई साड़े आठ गंटे दो दोर में उनसे पूच्टाच की गए अब पूच्टाच के लिए अब सुबह 11 बजे E.D. के दफतर राहूल गांदी को बुलाया गया आपको बता दे कर रात 11 बच कर 10 मिनट पर E.D. के ओफिस से निकले थे राहूल गांदी प्रदर्शन करते समय काफी कॉंग्रेस के कारकार्था मंतरी यहा तक की प्रदेश के मुखे मंतरी को भी रासत में ले लिया गया अलग-अलग राज्जयों में कल कॉंगरिस का प्रदर्शन चला और आपको बता दे आज दूसरे दौर की पूछताच होनी है दूसरा दिन है आज पूछताच का राहुल गांधी से और दूसरे दिन पूछताच होगी कल दो दौर में उनसे पूछताच हुई थी साथे आठ तक उनकी पूष्टा चली अगे बढ़ते हैं नाशनल हरार्ड केस में